हेलो फ्रेंड्स हावार यू जी के 2020 यूट्यूब चैनल में आपका हर्दिक स्वागत है आज है 27 जनवरी 2020 और सभी बड़ी खबरों को कवर करते हुए और बड़े ही मज़ेदार तरीके से हमने आज का करंट अफेर का वीडियो तियार किया है और हमारा ये करंट अफेर वीडियो अन्य किसी यूट्यूब चैनल के करंट अफेर वीडियो से बिल्कुल ही अलग है क्योंकि यहां हम जयादा से जयादा images add करते हैं और जयादा से जयादा important fact भी जोडते हैं तो प्लीस दोस्तो वीडियो स्टार्ट से एंड तक देखेगा, लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन पुछूंगा, जिसका आंसर आपको कमेट बॉक्स में देना है, और आज के वीडियो के क्वेश्चन की फीडियो फाइल निचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से, आज का पहला क्वेश्चन है, प्रदान मंत्री नरेंदर मोदी को पहले सागर माथा समवाद फोरम में हिस्सा लेने के लिए कीस ने आमंत्रित किया, तो पहली ब पहले सागर माथा समवाद फोरम में हाजिर हो, और हम बात करते हैं इस सब पहले समवाद की और नेपाल की, तो सागर माथा का नाम आपको याद होना चाहिए, हमारे माउंट एवरेश्ट को नेपाल में सागर माथा भी कहा जाता है, तो सागर माथा समवाद इसका आयोजन 2-4 अप्रिल 2020 के बीच किया जाएगा और इस समवाद के दवरान सार्क समू के सभी देश के मुख्या भी वहां मौजुद होंगे तो हमारे और पाकिस्तान के बीच यहां कॉंट्रोवर्सी देखते हुए क्या आगे चल कर नतीजा आता है वो हमें वक्त बताएगा और सागर माथा समवाद फोरम में वेश्वीक, क्षित्रिय और राष्ट्रिय महत्व के मुद्दों पर चर्चा की जाएगे और फोरम की थीम क्या रखी गई है यह हमारे लिए मोस्ट इपोर्टन क्वेशन है तो इस फोरम की थीम यानि की विशय रखा गया है जल वायू परिवर्तन, पर्वत एवं मानोता का भविश्य जो इस साल के पहले इस समवाद की थीम रखी गई है और सागर माथा समवाद का नाम करन किस तरह किया गया है तो इसका नाम दुनिया के सबसे उचे परवत सागर माथा जिसे माउंट एवरेष्ट भी कहते है तो माउंट एवरेष्ट के नाम पर रखा गया है जो मित्रता का प्रतिक है और इसका उद्दिश्य मानोता के हीत की धारना को बढ़ावा देना है और यह आयोजन किया जा रह है नेपाल में तो पहले तो आप मेप में देखे यह है नेपाल जो हमारे यहां उत्तर प्रदेश से सटा हुआ नेपाल नेपाल के राजदानी का नाम क्या है? काठमंडू नेपाल के हाल ही की राष्ट्रपती कौन है? विद्या देवी भंडारी और नेपाल के हाल ही के प्रदान मंत्री कौन है? खड़क, प्रसाद, शर्मा, ओली नेपाल की करेंची क्या है? नेपाली रुप्या और नेपाल के 85 प्रतिशत नागरित वो हिंदू है और नेपाल विश्व के प्रतिशत के आधार पर सबसे बड़ा हिंदू धर्माव लंबी राष्ट्र भी है और इसलिए आपको नेपाल के बारे में यह बात याद रखनी है तो दोस्तो एक क्वेशन से जुड़ी इंपोर्टन बात थी वो मैंने आपके सामने रखे और हमारा यह तरीका आपको पसंद आया है तो लाइक करना मत बुलिएगा दूसरा क्वेशन भगोडे नित्यानंद का पता लगाने में मदद करने के लिए ब्लू कॉर्नर नौटिस कीस ने जारी किया तो हाल ही में हमारे भारत के भगोडे नित्यानंद रोयक को पता लगाने के लिए ब्लू कॉर्नर नौटिस चारी किया है इंटरपॉल ने और इस पर प्रेशर किया हमारे गुजरात स्टेट ने और इसलिए इस क्विशन का सही अंसर है इंटरपॉल और इंटरपॉल और यहां बात आती है नित्यानन के तो यह देखिया हाल ही में इश्यू क्या सामने आया गुजरात पूलिस द्वारा इंटरपॉल से इस संदर्व में हस्तक्षेप किये जाने की मांग के बाद इंटरपॉल संस्थाने भगोडे नित्यानन का पता लगाने में मदद करने है तो एक ब्लू कॉर्नर नोटिस चारी किया और यह नित्यानन है कौन तो इन पर बलातकार और यहिए इन शोशन के कही सारे अपराद जुड़े हुए है और वो इस पर हाल ही में यह ब्लू कॉर्नर नोटिस चारी किया गया है तो इंटरपॉल द्वारा मुक्यत अहा साथ प्रकार की नोटिस चारी की जाती है और इसमें blue corner notice है क्या तो blue notice है यह notice किसी अपराद के सबंद में व्यक्ति की पहुचान, स्थान या गटी वीदियो के बारे में अतिरिक्त जानकारी एकत्र करने के लिए जारी किया जाता है यह blue notice जो हाल ही में interpol ने जारी किया है तो interpol से जुड़ा हुआ एक question कुछ मन्द पहले ही मैंने आपको बताया था वो question क्या था कौन सा देश 91 interpol महासभा की 2022 की मेजबानी करेगा तो इस 91 interpol महासभा की 2022 में मेजबानी करेगा हमारा देश इंडिया और इसलिए इस question में आपको यह पता होना चाहिए और interpol के महासभा का नाम क्या है जिसका नाम है जुरगेन स्टॉक यहाँ इमेज में भी देख सकते है और interpol यह है क्या इसका पुरा नाम क्या है वो भी हमें पता होना चाहिए तो interpol का पुरा नाम है international criminal police organization और यह हिंदी में पड़े तो अंतराष्टिय आपरादिक police संस्था यह कारिय क्या करती है यह अंतराष्टिय संस्था है जो विबिन मुद्दों के police के बीच सहयोग के अंतराष्टिय आपरादियों को पकरती है और interpol का मुख्याले का पर सिथे फ्रांस के लियो शहर में इसका मुख्याले स्थी थे और यहाँ पर एं मुख्याले की image भी देख सकते है तो interpol का मुख्याले स्थी थे फ्रांस के लियो शहर में तीसरा question हाल ही में दक्षिन एशिया के चुनाव प्रबंधन निकाय का नया अध्यक्ष किसको चुना गया है हमारे भारत के Chief Election Commissioner of India यानि की सुनिल अरोडा को इस दक्षिन एशिया के चुनाव प्रबंधन निकाय का अध्यक्ष चुना गया है और इसलिए इस question का सही answer है सुनिल अरोडा और यहाँ आप image में देखें सुनिल अरोडा हमारे भारत देश के 23 नंबर के मुख्य निर्वाचन आयुकत है और बात करें तो सुनिल अरोडा ने किसका स्थान लिया? सुनिल अरोडा ने बांगला देश की वर्तमान मुख्य चुनाव आयुकत के एम निरूल हुडा का स्थान लिया है किसका स्थान लिया है? के एम नुरूल हुडा का स्थान लिया है और यह question कि दक्षिन एशिया के चुनाव प्रबंधन निकायों के इस मंच की स्थापना कब क की गई थी तो इस मंच की स्थापना मैं 2012 में नई दिल्ली में आयोजित सार्क देशों के चुनाव प्रबंधन निकायों के प्रमुक होके तीसरे सम्मेलन के दवरान इस दक्षिन एशियाई के चुनाव प्रबंधन मंच की स्थापना की गई थी चौथा क्वेशन हाल ही में किस ने अपना उन्ना सिवा स्थापना दिवस मनाया तो हाल ही में उन्ना सिवा स्थापना दिवस मनाया है ITAT ने यानि कि इस question का सही option है C और आपके दिमाग में question है कि सर जी ITAT का पुरा नाम क्या होता है तो वो भी मैं आपको बता दू यह देखिए ITAT का पुरा नाम है Income Tax Appellate Tribunal और इसको हिंदी में पढ़े तो आइकर अपिलिय अधिकरन रुसका ITAT का पुरा नाम है और इसकी स्थापना कभ हुई वर्ष 1941 में आइकर अधिनियम 1922 की धारा 5A के तहत इस आईटी एटी की स्थापना हुई और यह आइकर अपिलिय अधिकरन एक अर्धन्याइक संस्था है क्या है? एक अर्धन्याइक संस्था है रखेगा इसको मदर ट्रिब्यूनल भी कहा जाता है जो देश का सबसे पुराना अधिकरण है और इसका कार्या है यह प्रत्यक्सकर अधिनियम जैसे के आईकर अधिनियम 1961 के तहत की गई अपिल के सबंधित सुनवाई करता है और यह सुनवाई करता है इंकम टेक्स एपेलेट ट्रिब्यूनल लेकिन सुप्रीम कोट में वो जा सकते है पाचवा क्विशन निमना में से किस मंदराले ने विश्व विद्यालेयों में पीठो की स्थापना करने की घोशना की है तो हाल ही में हमारे भारत देश के महला एवं बाल विकास मंदराले व विश्व विद्यालेयों में पीठो की स्थापना करने की घोशना की है और इसलिए इस क्विशन का सही आंसर है महला एवं बाल विकास मंदराले तो इस पीठो की स्थापना करने का उद्देश क्या है इसका उद्देश है अनुसंदान गती विद्यों में महलाओं को प्रो समाजिक सुधारों के क्षित्रों में प्रसिद महिलाओं के नाम पर पीठों की स्थापना की जाएगी जिसका नामकरण भी किया गया है और इसके लिए विश्व विद्याले अनुदान आयोग यानि की युनिवर्सिटी ग्रांट कमिशन विद्तिय सहायता प्रदान करेगा इसलिए आपको कैबिनेट मंत्री मंडल के बारे में भी पता होना चाहिए चठा क्वेशन हाल ही में भारत परवद 2020 कहां शुरू हुआ है तो भारत परवद 2020 हाल ही में शुरू हुआ है नई दिल्ली में और इसलिए इस क्वेशन का सही अंसर है नई दिल्ली और इसका आयो परजन किया गया है तो भारत परवक के बारे में मैं आपको बता दू इसका उद्देश्य है लोगों को देश के विबिन परियतन स्थलों को देखने के लिए प्रेरित करना और भारत परवक का इस साल का विशे क्या रखा गया है तो भारत परवक के इस साल का सबजेक्ट की गई है और यहां आप ए इमेज को देखिए 26 जन्वरी से लेकर 31 जन्वरी 2020 तक यह आयोजन किया गया है न्यूट डेल्ली में और डेल्ली में कहाँ पर जिसका स्थान है लाल किला पुरानी डेल्ली में सात्वा क्वेशन वर्स 2020 की गणतंटर दीवस परेड कहां से प्रारम हुए तो कल ही हमने इस गणतंटर दीवस परेड को ृटीवी पर देखा और इस परेड की शुरुआत की गई है वीजय चॉक से कहां से विजय चौक से और इसलिए इस क्वेशन का सही अंसर है option C तो यहां मैं कल जब हमारा 31 गंद तंतर दिवस मनाया गया उसमें जो most important बात हमारे सामने आई वो मैं आपके सामने रखने का प्रयास करता हूँ तो आयोजन राष्ट्रिय राजदानी दिल्ली के राजपत पर इसका आयोजन किया गया और राष्ट्रपती रामनात कोविंद ने तिरंगा जंडा फहराया और परेड को सलामी ली परेड की सला मिली और ब्राजिल के राष्ट्रपती जायर मेसियास बॉल्सो नारो इस वर्ष के गंतंत्र दिवस के समारो के मुख्य अती थी थे यानि कि चिफ गेस्ट ब्राजिल के राष्ट्रपती जायर बॉल्स नारो थे और गंतंत्रा दिवस परेड वीजय चोक से प्रारम हुई और लाल किला मेदान की और आगे बढ़ी परेड का नेतरुत्व किस ने किया तो दिल्लीक शित्रों मुख्याले के जनरल ओफिसर कमांडिंग परेड कमांडर लेफटेनेंट जनरल असित मिस्त्री ने किया और यहाँ आप देख सकते हैं असित मिस्त्री इन्होंने इसका नेतरुत्व किया है आठवा कुशन किस देश में आये शक्ती शाली भुकम में 20 लोग मारे गए और सैकडों कायल हो गए है तो बहुत ही दुख दायक हाथसा हुआ है यानि कि प्राकृतिक आपति का प्रकोप फुट पड़ा है हाल ही में इस तूर्की देश पर जहाँ पर भुकम की वज़ा से 20 लोग मारे गए और सैकडों वहाँ पर खायल हुए है तो इस क्वेशन का सही आंसर है तूर्की और इस आये भुकम की बात करें तो इसकी तीवरता कितनी थी तीवरता थी 6.8 रेक्टर स्कैल और भुकम का कैंदर कहाँ पर था सीवरिस में कहाँ पर सीवरिस में और जब भुकम यानि की जियोग्राफी से जुड़ा हुआ क्वे नाम है सिस्मोग्राफ क्या है सिस्मोग्राफ और भुकम की तरंगों की तीवरता मापने का एक गानिती यह पैमाना क्या है तो पैमाना है रिक्टर पैमाना और यह दोनों वर्ट्स आपको याद रखने होंगे और यह हाल ही में भुकंप आया है तूर्की में तो पहले तो आप ए देखे यहाँ पर स्थीत है यह तूर्की और यहाँ पर हमारा इंडिया इंडिया से यहाँ पर पाकिस्तान, इरान और आगे बढ़ते हुए यहाँ पर है तूर्की और तूर्की की कैपिटल का नाम क्या है अंकारा तूर्की की करेंसी का नाम क्या है नई तूर्किश लिरा और तूर्की के हाल ही के राष्ट्रपती कौन है रजब तैयब इर्दुगान क्या नाम है रजब तैयब इर्दुगान जो हाल ही में तूर्की के राष्ट्रपती है तंत्र दिवस हार ही में जब मनाया गया तो हमारे राष्ट्रपती ने इस अउसर पर पद्मपुरस्कारों की घोशना की और यह पद्मपुरस्कारों की संख्या है 141 यानि कि इस क्वेशन का सही अंसर है 141 141 जो इस सब पद्मपुरस्कारों की घोशना की गई है तो पद्मपुरस्कार तीन केटेगरी में दिये जाते हैं पद्मवीबुशन उसके बाद पद्मभुशन और तीसरा पद्मस्री तो इनमें पद्मवीबुशन की संख्या है 7 पद्मभुशन की संख्या है 16 और पद्म पुर्व विपूशन से भी सम्मानित किया गया है तो पहले ए देखे 12 लोगों को यह पुरसकार मरनो प्रांत प्रदान किया जाएगा और सुष्मा स्वराज यहां देख सकते हैं जो हमारे पुर्व विदेश मंत्री हुआ करती थी सुष्मा स्वराज और इसी के साथ हमारे पुर्व विदेश मंत्री जो हाल ही में स्वर्गस्त है अरुन जेटली साब उन दोनों को पदमा वीपूशन से सम्मानित किया जाएगा दोस्तों तो इस साल मरनो प्रांत पदमा वीपूशन से इन दोनों महान व्यक्तियों को सम्मानित किया जाएगा मरनो प्रांत और इस के साथ यहां आप इमेज में देखिए यह है MC मेरिकॉम और MC मेरिकॉम को भी पदमवीपुशन से सम्मानित किया जाएगा दस्वा क्वेशन वर्ल्डब ब्रेश्ट फीडिंग ट्रेंड्स इनिशियेटिव के सरिलंका को यानि कि इस क्वेशन का सही अंसर है option C स्रीलंका तो इस हाल ही में सर्वेक्षड में सामने बात आये है और इसमें अवल स्थान पर रहा है स्रीलंका तो World of Rest of Feeding Trends Initiative की बात करे तो 97 देशों का सर्वेक्शन किया गया और इस सर्वेक्शन में स्रीलंका को पहला स्थान प्राप्त हुआ है और स्रीलंका को 100 में से 91 अंग प्राप्त हुए और हम भारत की बात करें तो इस सर्वेक्षन में भारत को 78 वा स्थान प्राप्त हुआ है और भारत का स्कॉर है 45 और इसलिए यहां हम काफी पूर साबित हुए है इस हाल ही में आये सर्वेक्षन में तो यह आखिर World of Breast Feeding Trends Initiative है क्या तो World of Breast Feeding Trends Initiative को 2004 में शुरू किया गया था और इसे दिल्ली में Best Breast Feeding Promotion Network of India के विशेशक जोद्वारा शुरू किया गया था और यहां बात आती है स्रीलंका की तो स्रीलंका के बारे में अक्सर आपको याद रखना है कि स्रीलंका की कैपिटल का नाम क्या है एक है जैवर्धनेपुरे कोटे जो स्रीलंका की administrative capital है और दूसरी है कॉलंबो जो स्रीलंका की एक commercial capital है और स्रीलंका के हाली के नए प्रधानमंत्री कोन बन गए है महिंदा राजपक्षे और स्रीलंका के हाली के नए राष्ट्रपती कोन बन गए है गोटा बया राजपक्षे और स्री लंका की करेंसी का नाम क्या है स्री लंका रूपया और एक क्वेशन भी करेंड अफेर में मैं आपको बताया था कि हमारे भारत के एड्मिरल करम बिर्सी उन्होंने स्री लंका का दोरा किया था तो स्री लंका के नौ सेना प्रमुख वाइस एड्मिरल पीयाल डे सिल्वा से भी बेट की थी तो इसलिए आपको यह बात याद रखनी चाहिए ज़ारवा क्वेशन 44 में कलकत्ता पुस्तक मेले के लिए किसको फोकल थेम कंट्री चुना गया है तो यह 44 वे कलकत्ता पुक फैर का आयोजन किया गया है और इसमें फोकल थेम कंट्री चुना गया है रूस को किसको रूस को और यहाँ इमेज में देखे यह 44 इंटरनेशनल कलकत्ता पुक फैर का आयोजन किया जा रहा है तो कब से किया जा रहा है 29 जन्वरी से लेकर 9 फर्वरी तक यह कलकत्ता बूख फेर फेस्टिवल चलेगा और यहां हम बात करते हैं यह 44 वे कलकत्ता पुस्तक मेले के उद्गाटन के तो पच्चिम बंगल के मुख्यों मंत्रे ममता बनर जी और इसी के साथ भारत में रूस के अमबे सेडर निकोली रिशातो वीच इसका उद्गाटन करेंगे और इसका आयोजन कब किया जाएगा? 29 जन्वरी से लेकर 9 फर्वरी के बीच इसका आयोजन किया जाएगा और मेले में 600 से अधिक पुस्तक स्टौल है और कोलकता साहितिय उचसव इसी के दवरान ही आयोजन किया जाएगा कब किया जाएगा? 6 से 8 फर्वरी के दवरान या कोलकता साहितिय उचसव का भी आयोजन किया जाएगा और जब फोकल कंट्री रहेगा रूस तो आप पहले तो मेप में देखे यहाँ पर है रूस और रूस की कैपिटल का नाम है मोस्को और अगल बगल में कौन कौन से देश स्थी थे तो यहाँ पर है फिनलेन, मेलारूस, युक्रेन, कजाखस्तान, मौंगोलिया और चाइना से चुड़ा हुआ है रूस, रूस की कैपिटल का नाम क्या है मोस्को, रूस के हाल ही के राष्टरफदी कौन है व्लादी मीर पुतिन और रूस के हाल ही के नए प्राइम मिनिस्टर कौन बन गए है तो नए प्राइम मिनिस्टर बन गए है मिखाईल मिशुस्तिन, कौन मिखा दिया जाता है जिसका नाम है डियूमा बारवा कोशन हाल ही में गजनवी मिसाइल का फरिक्षन किस ने किया तो गजनवी नामक एक मिसाइल का फरिक्षन हाल ही में अपने पडोसी मुल्क पाकिस्तान ने किया है यानि कि इस क्वेशन का सही आंसर है पाकिस्तान और पाकिस्ता पाकिस्तान ने यह गजनवी मिसाल का परिक्षन किया है तो इसकी खास बात क्या है तो देखिए गजनवी मिसाल है यह एक बैलेस्टिक मिसाल है और परमानु अहत्यार ले जाने में यह मिसाल सक्षम है और यह मिसाल सतह से सतह मार कर सकती है और इसकी रेंज है 290 किलोमेटर औ आप पहले तो पाकिस्तान के बारे में आपको पता होना चाहिए पाकिस्तान और भारत के बीच जो डिवाइडिंग लाइन है इसे रेड क्लिफ लाइन कहा जाता है और पाकिस्तान की कैपिटल का नाम क्या है इसलामाबाद पाकिस्तान के हाल ही के प्राइम मिनिस्टर कौन है पूर्व क्रिकेटर रह चुके इमरान खान वो पाकिस्तान के हाल ही के प्राइम मिनिस्टर है और पाकिस्तान के राश्टरपती का नाम क्या है आरिफ अलवी और पाकिस्तान की करिंसी का नाम क्या है पाकिस्तानी रुपिया और पाकिस्तान में हाल ही में रोटी के दाम दोस्तों बहुत ही बढ़ गए है तिरवा क्विशन देश की पहली इवेश्ट यानि की इलेक्ट्रोनिक कचरा क्लिनिक कहां खोली गई है तो हाल ही में हमारे भारत देश की पहली इलेक्ट्रोनिक कचरा क्लिनिक खोली गई है मध्यप्रदेश की कैपिटल भोपाल में और इसलिए इस क्विशन का सही अंसर है औप्शन सी भोपाल और जब भी भोपाल की बात आती है तो तीन दिसंबर से को हुआ यह हाथसा हमारे सामने आता है क्योंकि तीन दिसंबर को बीश्वी सदी में दुनिया की प्रमुक दूरगटनाओं में से एक भोपाल गैस त्रास्टी हुई थी और उसी को ध्यान में रख हुई थी इसका नाम था मिथाइल आइसोसाइडनाइट क्या नाम था मिथाइल आइसोसाइडनाइट जहरीली गैस के रिसाओ के कारण यह भोपास गैस त्रास्टी हुई थी और भोपाल की बात करें तो भोपाल है वो मध्यप्रदेश की कैपिटल है जब जब आ क्वेशन हाल ही में केंद्रिया ग्रामिन विकास मंद्रा लेने कीश के साथ MOU पर हस्ताक्षर किये है तो हमारे भारत देश के केंद्रिया ग्रामिन विकास मंद्रा लेने हाल ही में Bill and Melinda Gates Foundation के साथ एक बात पर MOU यानि कि Memorandum of Understanding पर हस्ताक्षर किये है और इसलिए इसक्वेशन का सही आंसर है Bill and Melinda Gates Foundation तो वर्स 2000 में Bill Gates और Melinda Gates ने इसकी शुरुआत की थी और इसका मुख्य लक्ष क्या था? अमेरिका में स्वास्तियों के एक शेत्र में सुधार करना था लेकिन बात में शिक्षा के एक शेत्र में भी बढ़ा दिया गया है और Bill and Melinda Gates Foundation ने MOU पर दिन दयाल अंतियोद योजना और इसी के साथ हमारे भारत की केंदर सरकार की राष्टिय ग्रामिन आजेवी का मिशन के तहत इस हाल ही में हस्ताक्षर किये गये है और यहां इन दोनों के नाम भी याद रखेगा और कीस कंपनी के स्थापक है Bill Gates इसका आंचर आपको निचे कमेट बॉक्स में लिखना होगा और हम पहुचते हैं कल के वीडियो के क्वेश्चन के और तो हाल ही में पहली सू कुमार सेन स्मारग भाषन माला का आयोजन कीस ने किया और कुछ दोस्तों ने इसका गलत आंचर दिया था निती आयोग तो प्लीज दोस्तों करेक्शन कर लिजिएगा इस पहली सू कुमार सेन स्मारक भाषण माला का आयोजन किया गया है निर्वाचन आयोग द्वारा और इसलिए इस question का सही answer था option B और यहां सू कुमार सेन की बात आती है तो हमारे भारत के पहले मुख्यो निर्वाचन आयोग थे सू कुमार सेन और हम पहुचते हैं आज के वीडियो के question के और तो दोस्तो आज का question क्या है विश्व के सबसे छोटे स्वाने के सिक्के का उत्पदन कहां किया गया तो यहां आप देख सकते हैं हमारे विश्व के महानतम साइन्टिस्ट आलबर्ट आइस्टेन की यहां image है और यह सबसे छोटे कद के सिक्के का अनावरन हाल ही में कीस देश द्वारा किया गया यहां चार option आपकी screen पर है और उसी में से आपको choice करके यहां answer देना है और दोस्तो आप हमारे साथ जुड़े रहे और मैं आपको भी बता दू हमारे कई सारे friends ऐसे भी है जिन्हों ने यहां comment section में description में लिखा और मैं आपसे भी बोलना चाहूंगा आप भी comment में ज्यादा से ज्यादा लिखा करो क्योंकि एक बार जो आप लिख देते हैं फिर आप उसे कभी नहीं बुलते कल फिर मिलेंगे नए current affair के साथ तब तक के लिए जैहिन